नमस्कार और सलाम, स्वागत है आप सबका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम देखेंगे एक नया सिनारियो जिसमें हमें क्या करना है, दो अलग शीट से हमें वीलुकअप करना है। पहले सिनारियो को समझते हैं। इस फाइल में मेरे पास तीन शीट्स है, मेन 2020 और 2021। 2020 में कुछ प्रोडक्ट की और उनके प्रोडक्ट नाम है, उसी तरीके से 2021 में है। लेकिन दोनों में अगर आप देख पा रहे हैं 2021 में प्रोडक्ट की 214 से लेकर 390 तक है और 2020 में 400 से लेकर 490 तक है, चार सौ तिरसठ से ऊपर। तो अब मुझे क्या करना है, उन दोनों शीट में से मैंने कुछ प्रोडक्ट कीज मेन शीट में लिए हैं, उनका मुझे प्रोडक्ट नाम चाहिए। अब दिक्कत यह है कि अगर मान लीजिए मैंने पहला वीलुकअप किया इस तरीके से, पहले 2020 से शीट से कर लेते हम, तो देखिए एक चीज़ मैं वापस से बताता हूँ, is equal to V lookup ये किया। पहली बार हम कोई फॉर्मूला एक शीट से दूसरे शीट में अप्लाई कैसे करना ये देखने जा रहे हैं। कुछ नहीं, बस सिलेक्शन का चेंज है, कॉमा किया, जैसे आप उस टारगेट शीट को सिलेक्ट करते हो तो देखिए फॉर्मूला बार में वो शीट का नाम सिलेक्ट हो जाता है। बस आपको कुछ करना नहीं, सिलेक्शन ही करना है। रेंज ले लिया, फ्रीज करेंगे, कॉमा दो कॉमा जीरो, और जैसे ब्रैकेट बंद करके एंटर करोगे आपको वो ओरिजिनल शीट पर लेकर आएगा। अब इसको ड्रैग करते हैं तो अब देखिए पहले के चार वैल्यूज़ में हैश एन आ रहा है क्योंकि ये वैल्यूज़ वहाँ पर नहीं है, यहाँ पर सब 400 के ऊपर वैल्यूज़ है और हम जो चाह रहे हैं वो 200 के रेंज में। तो ये जो वैल्यूज़ है वो दूसरे शीट में 2021 में है, तो यहाँ से हम इसको लुकअप कर सकते हैं। लेकिन आप सोच रहे होगे ठीक है, एक सोल्यूशन इसका ये भी हो सकता है, दूसरा रास्ता कि दोनों शीट का डेटा हम कंबाइन कर ले, एक के नीचे एक, और भी लुकअप कर ले। बिल्कुल आप वैसे कर सकते हो, लेकिन हमें उसको वैसे नहीं करना है। मान लीजिए ये शीट किसी रीज़न की वजह से अलग ही रखी गई है ताकि और भी जगह कहीं इस्तेमाल हो रहा है ये शीट का, और भी कुछ चेंजेस हो सकते हैं इसमें, तो इसीलिए हमें ऐसे हालत में ही इसको ऐसे रखते हुए ही भी लुकअप करना है। तो हम क्या करेंगे, अभी हमने पिछले वीडियो में if error सीखा है, तो इसको अब अप्लाई करने का एक अच्छा सिनारियो मिल जाता है हमें। हम कहेंगे if error, इसमें जब एरर आएगा तो वो इधर आ जाएगा वैल्यू ऑफ एरर में। तब हम क्या करेंगे, दोबारा वी लुकअप लगाएंगे यहाँ पर और इस वैल्यू को हम दूसरे शीट में ले लेंगे। तो दूसरे शीट को सिलेक्ट किया 2021 को, फ्रीज किया, कॉमा टू कॉमा जीरो, दो ब्रैकेट्स आएंगे, एक वी लुकअप का और एक if error का। अब ड्रैग कर लिया तो सब कुछ आ जाता है। तो सबसे पहले लॉजिक समझिए, यहाँ पर हमने if error में वी लुकअप किया और कहाँ ढूंढा, 2020 के शीट में ढूंढा। अगर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर फॉर्मूला में, अगर यहाँ मिला तो फंक्शन हमारा इधर ही एग्जिट होगा, आगे नहीं बढ़ेगा। आगे कब बढ़ेगा, जब वी लुकअप एरर लाके देगा, और कब देगा, जब ये प्रोडक्ट की 2020 में नहीं मिला, जैसे कि 2014 नहीं मिला, उस 214 नहीं मिलेगा उसको, तो इधर आएगा।
अब इधर आने के बाद वापस से हम बोल रहे हैं वी लुकअप, इसलिए मैंने कहा था पिछले वीडियो में कि इफ एरर के वैल्यू ऑफ एरर में आप कुछ भी लिख सकते हैं, टेक्स्ट लिखिए, नंबर लिखिए, डेट लिखिए या कोई और फॉर्मूला। तो ये एक अच्छा एग्जाम्पल है। तो हम दोबारा लुकअप कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ नहीं मिला तो यहाँ ढूंढ रहे हैं, हम उसी वैल्यू को 2021 की शीट में ढूंढेंगे और फिर एंटर करेंगे, तो या तो यहाँ मिलेगा या तो वहाँ मिलेगा। लेकिन अब सब जगह आ गया लेकिन 211 नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि दोनों शीट में अगर आप देख रहे हो 211 नहीं है और ये जानबूझ के मैंने रखा है। तो हम मान लीजिए ये एरर को इग्नोर करना चाह रहे हैं, तो एरर क्यों आ रहा है? क्योंकि जब दोनों शीट में से देख लिया उसने फिर भी नहीं मिल रहा है, इसका मतलब दोनों शीट में नहीं है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये जो वी लुकअप था इसके ऊपर वापस से if error जोड़ देंगे हम। ये ब्रैकेट में निकाल देता हूँ, कॉमा। तो देखिए यहाँ पर अगर मिला तो एग्जिट हो गया, फिर वैल्यू if error में आ गया, वहां पर हम वापस से if error बोल रहे हैं, तो पहले अंदर का वी लुकअप चलेगा, यहाँ पर भी नहीं मिला तो आगे बढ़ेगा वो। यहाँ पर फिर मैं बोलता हूँ अच्छा ठीक है, मुझे कुछ इस तरीके से लिखना है, not found. तो अगर दोनों ने में नहीं मिला तो not found, और डबल ब्रैकेट एंटर और ड्रैग कर लीजिए। अब देखिए इस तरीके से क्या, मैं इसको हाईलाइट करके रखता हूँ। ये एक अच्छा एग्जाम्पल है जिसमें, या सिनारियो है जिसमें हम इस तरीके से लुकअप लगा रहा है अलग-अलग शीट से। तो ये और ऐसे कई और सिनारियोज भी हम करते रहेंगे आगे, पर आपको लॉजिक अप्लाई करते रहना है कि जो हम सीख रहे हैं। इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए शुक्रिया, बने रहिए, धन्यवाद।